हम रोज सुबा उठ जाते थे, जल्दी जल्दी नहाते थे, फिर बस्ता टांग के स्कूल पहुँच जाते थे, स्कूल पहुँचके फिर कुछ नया सीखने की जल्दी होती थी, स्कूल में मेरे सबसे प्यारी हमें बढ़ा ही लगती थी हिंदी, इंगलिश, इतिहास, भुगोल और गनित भी सिखाते थे कंधों पर किताबों का बोज नहीं, दिमाग पर जोर लगवाते थे सारी इकाई और चौपाई हमें मूजबानी याद होती थी स्कूल में मेरे सबसे प्यारी हमें पढ़ाई लगती थी पढ़ाई की चिंता तब भी थी और डांट भी बहुत हम खाते थे पढ़ाई में दिक्कत हो तो माँ पापा खुद बैठ कर पढ़ाते थे बच्चे विना डरे टीचर से सारे सवाल कर पाते थे तब हम अच्छे नंबर लाने महेंगे ट्यूशन में नहीं जाते थे दिन भर पढ़ाई और साथ में धेर सारी मस्ती होती थी स्कूल में मेरे सबसे प्यारी हमें बढ़ा ही लगती थी बड़ी बड़ी इमारत से न नाम से तब स्कूल बनते थे तब तो अच्छे शक्षक और उनके ग्यान से स्कूल बनते थे हाथ जोड़ कर सरस्वती देवी की बंदना करते थे जय है जय है कैकर गर्व गर्जना करते थे तब तो ग्यान और विद्या में सची भावनाई भी मिलती थी स्कूल में मेरे सबसे प्यारी हमें बढ़ाही लगती थी ना रिजर्वेशन ना डोनेशन बस काबलियत से दाखिला मिलता था उस समय पढ़ाही का मौका सबको एक सा मिलता था मेहनस से पढ़ते थे मेहनस से नमबर लाते थे पास होने के लिए परिक्षा में पर्चे लेकर नहीं जाते थे उस समय मेहनत की टोपी सिर्फ काबिल के सर सचती थी स्कूल में मेरे सबसे प्यारी हमें बढ़ाई लगती थी खेल तो धेरो हमें स्कूल में खिराते थे खोखो कबड़ी और शतरंज में हम लोगों को हराते थे तब अपनी हार से ज्यादा सबकी जीत ही माइने रखती थी स्कूल में मेरे सबसे प्यारी हमें बढ़ाई लगती थी